एनस्यूआई ने बरती बेरोजगारी को देखते हुए मध्य प्रदीश की राजगार जिले में मोधी सरकार के खिलाफ एक दिवसिय प्रदर्शन और जमकर नारिबाजी की 2014 के लोगसफा चुनाओं में पीए मोधी ने हर वर्ष दो करोर लोगों को रोजगार देने का वादा किया था पर उसमें मोधी सरकार आसफल रही है दरसल बात ऐसी है कि आज NSUI के जिला ध्यक्ष राहुल दांगी के नितरत्व में राजगार जिले में NSUI ने लगातार बढ़ती विरोजगारी के खिलाफ नेशनल हाईवे 52 पर मोधी सरकार के खिलाफ एक दिवसिय प्रदर्शन किया प्रदर्शन के दौरान उन लोगों ने बीच सड़क पर खड़े होकर चाय का ठेला लगाया साथी राहगिरों को चाय भी पिलाई वहीं कुछ युवाओं ने सड़क पर बैट कर लोगों के जूते पॉलिश करके प्रदर्शन किया लाल दांगी ने बताया कि 2014 के लोग सफा चुनाओं में नरेद्र मोदी ने युवाओं से वादा किया था कि वे हर साल दो करोड युवाओं को नौकरी देंगे परन्तु पीम मोदी ने वादा खिलाफी करते हुए चार लाक युवाओं को भी नौकरी नहीं दी है कि इसे पहले मिलों है कर लोग स्वाद कर लोग सब्सक्राइब कर लोग सबाद के दोऊंगे दो रपादा किया था देश के प्रत्यक यूवाओं को मैं रोजगार दूंगा कम से कम दो करोण नोग्रिया प्रतिवर्ष को दूँगा। अज वसके दो न को खुलता आज यूवा इस तरह संकों परेटा हैं तरहीं बेरोजगार हो गया है। लोग और प्रत्य ग्युवा आज इदर उदर भूंते फिर रहा है इसलिए आज हम लोगों ने एक सांकेतिक प्रोदर्शन करके यहां जूता बोलिश और चाई बना लिगी दुपान लगा कर यह सांकेतिक प्रोदर्शन किया है कर दो दो प्रोदर्शन कर दोदर्शन कर दोदर्शन कर दो हो आज है